आज हमारे पास UNION को लेकर के तीन सिनेरियो हैं, तो तीन सिनेरियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है UNION अगर आप यूज़ कर रहे हो तो, और UNION काफ़ी इजी वे में बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला मेरा ये सिनेरियो रहेगा कि UNION विद Two और थ्री कलेक्शन, ठीक है। हम यहाँ पर दो या तीन कलेक्शन के साथ चेकिंग करेंगे, पहले हम दो के साथ चेक करेंगे, फिर हम तीन के साथ चेक करेंगे, ठीक है, UNION को। फिर हम यहाँ पर जो हमारा सेकंड होने वाला है how to get particular columns in output, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा, जैसे हम फाइंड करते हैं कुछ पर्टिकुलर कॉलम्स, ऐसे ही हम UNION के साथ कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि पर्टिकुलर कॉलम्स ही हमारे पास आए, ठीक है। एंड then sorting कैसे करेंगे, UNION के अंदर जो डेटा आ रहा है उसमें सॉर्टिंग कैसे करेंगे वो भी हम जानेंगे। तो सबसे पहले मेरा डेटाबेस का थोड़ा फंडा समझ लीजिए, जो भी मेरा फंडा यहाँ पर लग रहा है डेटाबेस में मैं करने क्या वाला हूँ, ठीक है। एक मेरे पास कस्टमर्स नाम की टेबल है, टेस्ट डीबी नाम का मेरा डेटाबेस है जिसमें कस्टमर्स नाम का एक कलेक्शन है, ठीक है। उसके अंदर मेरे कुछ डॉक्यूमेंट्स डले हुए हैं, यहाँ पर मेरे थ्री डॉक्यूमेंट्स डले हुए हैं जिसमें first name, last name, mobile number, address और उसका ईमेल है, ठीक है। एंड then यहाँ पर एक सेकंड कलेक्शन है जो कि मेरा सेलर्स नाम का है, ठीक है, जिसमें मेरा आ, कुछ डॉक्यूमेंट्स डले हुए हैं, इसमें भी थ्री डॉक्यूमेंट्स डले हैं आपके। देखिए यहाँ पर जो भी आ, मतलब ज़्यादा डेटा है चाहे कम डेटा है उससे घबराने वाली बात नहीं है, मैंने बस यहाँ पर टेस्टिंग पर्पज़ के लिए ले रखे हैं, ठीक है। आपके पास यहाँ पर ज़्यादा डेटा है कोई बात नहीं है, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है तो उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि फर्स्ट वाले कलेक्शन में ज़्यादा डेटा है सेकंड वाले में कम है, पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो मेरा first name, last name, mobile number, address है, यहाँ पर इसमें ईमेल ज़्यादा थी, ठीक है। तो ये मेरा सेकंड कलेक्शन है। एंड then मेरा थर्ड कलेक्शन इज वेंडर्स, ठीक है, जिसमें मेरे यहाँ पर first name, last name, mobile number, address, मैंने बस यही रखे रखे हैं। आप यहाँ पर और चाहो तो आपके और हो सकते हैं, ठीक है, की एंड वैल्यूज की पेयर्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये मेरे तीन कलेक्शंस हैं जिनको हम UNION करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर एक एपीआई की मदद से आपको आउटपुट दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ क्लोज। अभी यहाँ पर मैंने मैंने ऑलरेडी सेटअप कर रखा है, इसको बाहर में जाने देते हैं। आपको जो काम है बेसिकली हमारे लॉजिक से काम है, बाकी राउटिंग राउटिंग से हमारा ये एक राउट है जो कि मैंने बनाया हुआ है, जो कि मैंने यूज़र कंट्रोलर का गेट डेटा मेथड कॉल किया हुआ है, ठीक है, यूज़र कंट्रोलर का गेट डेटा मेथड, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, बेसिकली मेरे को लॉजिक लिखना है, आउटपुट गेट करना है। बाकी मेरे मॉडल्स ये रहे, थोड़ा मॉडल्स अगर मैं दिखा दूं तो आपको देखने को मिल जाएंगे। मॉडल्स का आपका स्ट्रक्चर भी कुछ इस तरीके से ही होगा जैसा मैंने यहाँ पर बना रखे हैं, I hope, ठीक है। एंड then ये भी आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। बस कुछ नहीं है, आप अपना कर लीजिएगा, मेरा जो काम है लॉजिक समझाने का, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मेरे को करना है कि UNION करना है, ठीक है। मैं सबसे पहले दो Collections को करूंगा, फिर मैं तीन Collections को करूंगा, ठीक है। मेरे यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर यूज हो रहे हैं customer model, seller model and vendor model, ठीक है। लाइक कोई भी मॉडल आप उठा लीजिए जिसके साथ आप UNION करना चाहते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं मान के चल रहा हूँ, मैं करता हूँ अपने वेंडर के साथ, ठीक है। आप कस्टमर वगैरह कुछ भी ले सकते हो जो भी आपको लगता है, ठीक है। तीनों में से कोई भी एक उठा लीजिएगा, ठीक है। अब मैं UNION करना चाहता हूँ लाइक वेंडर को अपने कस्टमर के साथ या सेलर के साथ, तो उसके लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एग्रीगेट, ठीक है। एंड एग्रीगेट के हम अंदर एरे पास करेंगे क्योंकि यहाँ पर मैं मल्टीपल यूनियंस यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। मतलब मेरे मल्टीपल यूनियंस होने वाले होंगे। अब यहाँ पर क्या है बेसिकली कि UNION हम कैसे यूज़ करेंगे, बेसिकली हमें यहाँ पर यूज यूज़ करना होगा UNION विद। UNION विद अगर लाइक मैं यहाँ पर जो है अपना वेंडर के साथ UNION लगाना चाहता हूँ सेलर के साथ, सेलर के साथ मतलब वेंडर कलेक्शन मेरा सेलर कनेक्शन के साथ UNION हो, तो उसके लिए मैं यहाँ पर UNION विद का यूज करूंगा। एंड then ध्यान रखिए कि आप यहाँ पर डॉलर साइन दे रहे हो, ठीक है। एंड then union with. अब यहाँ पर आपको करना है क्या है, यहाँ पर देखिए आपको मॉडल नेम पास नहीं करना है, यहाँ पर आपको अपना पास करना है कलेक्शन नेम, ठीक है। अब कलेक्शन नेम जो है आपका यहाँ पर है डेटाबेस में, लाइक मैं वेंडर को चाहता हूँ कस्टमर के साथ मेरा UNION हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कस्टमर्स पास कर दूंगा, ठीक है। अब ये क्या है, मेरे को UNION करके डेटा देगा। अगर मैं यहाँ पर अवेट करके और यहाँ पर अपना वेयर डेटा करके निकाल लेता हूँ डेटा, ठीक है। इसको मैं सेंड कर देता हूँ अपनी एपीआई के साथ, तो यहाँ से रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस 200 कर देता हूँ एंड then send कर देता हूँ यहाँ से, लाइक कोई की बना ली मैंने, समथिंग डेटा कॉलन डेटा करके मैंने डेटा डेटा कॉलन डेटा कर दिया है। और यहाँ पर ये मेरी एपीआई है जो कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सेटअप कर रखी है, और जो मेरा पोर्ट नंबर है एंड then मेरा राउट, ठीक है। तो I think मेरा अभी नोडमोन कनेक्ट नहीं हुआ, हाँ चलो कोई करने बात नहीं है, कनेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो गाइस, मैंने यहाँ पर देख सकते हो कृष्ण शर्मा, ठीक है। ये क्या है देख सकते हो, यहाँ पर ये सारा का सारा डेटा आ रहा है जो कि मेरे अगर काउंट करोगे आप, मेरे रिकॉर्ड्स काउंट करोगे, मैंने लगाया वेंडर का कस्टमर के साथ, ठीक है। तो मेरा कस्टमर के साथ, कस्टमर के अंदर कितने Collections हैं, थ्री, ठीक है। एंड then मैंने, मैंने लगाया वेंडर के साथ, तो मेरे फोर एंड थ्री सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे मैं इसको करता हूँ, सॉरी इसको यहाँ पर डेटा करता हूँ, तो यहाँ पर सेवन कलेक्शन, सॉरी सेवन मेरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये देखो आपके वो फर्क नहीं पड़ता कि आपके किसी कलेक्शन में ज़्यादा रिकॉर्ड है किसी में कम है। जैसे कि मेरे आप देख पा रहे हो यहाँ पर वेंडर के वेंडर के अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास एड्रेस तक था, पर मेरे कस्टमर की बात करूँ तो उसके पास ईमेल भी थी, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास इतना अंडरस्टैंड हुआ होगा कि मेरे पास दोनों डेटा कैसे आ रहे हैं, बेसिकली UNION विद के साथ, ठीक है। मैंने ये तो मैंने दो Collections को कनेक्ट कर दिया UNION विद के साथ, मतलब UNION होकर के उनका डेटा मिल रहा है। लाइक सपोज करिए मैं यहाँ पर जो है चाहता हूँ कि मेरे एक और कलेक्शन मेरा ऐड हो जाए, तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कॉमा लगाऊंगा और सेम थिंग मैं इसको कॉपी करूंगा यहाँ से और UNION विद में लगाऊंगा। अब जैसे वेंडर का हो गया, मेरा कस्टमर्स का भी हो गया UNION, अब मैं चाहूंगा मेरा हो सेलर्स का, ठीक है। तो मेरा सेलर्स का भी डेटा UNION होकर के आए, तो मैंने यहाँ पर UNION पास कर दिया, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखोगे अभी सेवन रिकॉर्ड्स आ रहे थे, अभी थ्री और बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे डेटा के अंदर कितना आएगा, टेन, ठीक है, सेवन और थ्री हो चुके ना। तो यहाँ पर देख सकते हो सारा का सारा डेटा आ रहा है जो भी था, ठीक है। तो UNION करके हमें एक पूरा मतलब डेटा मिल चुका है, ठीक है, फॉर्मेट के साथ। अब देखिए यहाँ पर मैंने बात तो कर ली कि UNION आपको कैसे लगाना है। अगर आपको Two या थ्री कलेक्शन से, आप यहाँ पर मल्टीपल कलेक्शंस के साथ लगा सकते हो, लाइक आपके और भी कलेक्शंस हैं समथिंग, मान के चलिए आपके फोर फाइव सिक्स, ठीक है, तो आप उनके साथ इजीली लगा सकते हो UNION विद का यूज करके, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर बात करूंगा कि इसको सॉर्ट कैसे किया जाए, फिर हम बात करेंगे कि हमें लाइक पर्टिकुलर इसमें से कुछ कॉलम चाहिए जो मेरे कॉमन है, like first name, last name, mobile number. ये मेरा सभी में कॉलम कॉलम जो है मेरा कॉमन है, ठीक है। मेरा हालांकि एड्रेस भी कॉमन है, पर मैं चाहूंगा कि मैं अपना first name, last name, mobile number ही निकालूं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूँ सॉर्टिंग की। सॉर्टिंग अगर आपको करनी है तो यहाँ पर आप सिंपल पास करोगे सॉर्ट, ठीक है। तो यहाँ पर डॉलर सॉर्ट किया, लाइक मैं चाहता हूँ फर्स्ट नेम के बेस पर लगाना चाहता हूँ असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सॉरी ऑब्जेक्ट पास करना होगा ना, यहाँ पर फर्स्ट नेम, ठीक है, लाइक मैंने एफ नेम पास किया, कॉलन वन मैंने पास कर दिया, ठीक है। तो अभी क्या है बेसिकली अभी कोई इसका ऑर्डर नहीं था, के आर ए चल रहा था, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं जैसे ही हिट करूंगा तो यहाँ पर ए डी, ठीक है, मतलब सॉरी डी यहाँ पर है ना, ए के दो ऊपर आ चुके थे, ठीक है। फिर आपका के आता है, के के बाद फिर आपका ये सब चलता जा रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर आप माइनस वन कर दोगे तो ये आपका डिसेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा। अभी देखना ये डिसेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हो एस, फिर आपका आर, ठीक है। तो ये I hope आप अंडरस्टैंड हो गए होंगे। मैं यहाँ पर ये मतलब असेंडिंग ऑर्डर ही कर लेता हूँ, ठीक है। तो हमने देख लिया UNION हमें कैसे सेट करना है Two और थ्री Collections के साथ, या आपके और भी हो सकते हैं। और यहाँ पे हमने सॉर्टिंग करना भी सेट मतलब चेक कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि मैं कुछ कॉमन्स मतलब कीज निकालना चाहता हूँ अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर से। लाइक मैं चाहता हूँ कि मेरा first name, last name, mobile number निकल के आए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर प्रोजेक्ट का यूज करूंगा, ठीक है। तो हम UNION विद के साथ प्रोजेक्ट का यूज करते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्ट में मैं क्या करूंगा, यहाँ पर यहाँ पर मैंने दिया लाइक मैं किस किस को निकालना चाहता हूँ, मेरा फर्स्ट नेम हो जो कि मेरा कॉमन है सभी में, ठीक है। तो फर्स्ट नेम लाइक मैंने यहाँ पर पास कर दिया कुछ इस तरीके से, एफ नेम, ठीक है। और यहाँ पर मैंने पास किया एल नेम, ठीक है, एल नेम, और यहाँ पर मैंने स्ट्रिंग में दिया एल नेम, ठीक है। अब देखिए गाइस ध्यान से बात समझनी है आपको मैं, जो मैं बताऊंगा, ठीक है। और मैंने यहाँ पर दिया मोबाइल, ठीक है, मोबाइल में मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग में दे दिया मोबाइल, ठीक है। अब क्या है, ये मेरे को F name L name mobile निकाल कर तो देगा, पर उसमें ना F name L name mobile ही कर देगा। लाइक मैं इसे यहाँ से जो है सेव करता हूँ, कुछ एरर है क्या, हाँ कॉमा की एरर है बेसिकली, ठीक है। तो कॉमा मेरे को प्रोवाइड करना होगा लास्ट में। एंड then जैसे मैं यहाँ पर इसे सेंड करता हूँ तो यहाँ पर देखोगे F name L name mobile इसने सबका निकाल के दिया, ठीक है। पर इसने क्या किया, सब में F name L name mobile डाल दिया। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें उनकी वैल्यू चाहिए, तो हमें यहाँ पर सभी के आगे डॉलर का साइन लगाना होगा, dollar F name, dollar L name and dollar mobile, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका वैल्यूज निकल के आएंगी उनकी, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखना आपका आदित्य शर्मा, ठीक है, आदित्य शर्मा और जो भी था मोबाइल नंबर आया, आयुष आयुष खुराना जो भी था, मतलब अब क्या है आपको वही कॉलम्स मिलेंगे जो आप लेना चाहते हो, ठीक है, UNION का यूज़ करके, ठीक है। तो आई होप आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा, सिंपल वे था UNION कैसे यूज़ करना है, उनके अगर पर्टिकुलर कॉलम्स को निकालना है आप कैसे यूज़ कर सकते हो, और सॉर्टिंग कैसे करना है UNION को वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, सो थैंक यू.